ग्रेट्स 11 एंट 12 में हर स्टूडेंट ने कभी ना कभी लॉगार्थमिक टेबल्स यूज किया होगा कैल्कुलेशन को सिंप्लिफाई करने के लिए पर बहुत कम लोग को पता होता है कि लॉगार्थमिक टेबल्स की वैल्यूस किस तरीके से आई है या क्या method follow करके निकाली गई होगी हम काफी fortunate है कि हम ऐसी सदी में आये है जिसमें काफी ज्यादा calculation और ये मेहनत mathematicians करके हमारे लिए ready to use रख लिये है और हमने उसको directly use किया गया है बिना पूछे कि किस तरीके से आया था दो famous mathematicians से जिसका हमें शुक्रगुजार होना चाहिए log tables के लिए एक है john napier और दूसरे थे used burgy जोनोंने 1614 और 1620 में independently logarithmic tables create किया है उनको एक दूसरे के वर में पता नहीं था इसलिए उन्हेंने पूरी की पूरी मैनत अलग से कर ली थे अब हम यह समझने की कोशिश करेंगे कि logarithmic tables किस तरीके से create की गई थी हम एक example ले ले लेते हैं log of 64 to the base 10 हमें यह तो पता है कि 64 एक double digit number है विच मीज़ उसकी log की value 1 से 2 के बीच में होनी चाहिए यह हमने किस तरीके से किया था step 1 हम सारे 10 की powers अलग कर देते हैं 64 में 10 की एक power आ जाती है along with 6.4 product law से हम इन दोनों को split करके addition से कर सकते हैं log of 10 जो 1 है and log of 6.4 जो हमने यहाँ पे लिखा है हमें यह भी पता है कि log of 6.4 होगा 0 से 1 के बीच में क्यूंकि यह एक single digit number है यह value हमें fixed पता है इस value को हमें अब determine करनी है यह gap काफी ज्यादा है 0 से 1 में तो हम approximate नहीं कर सकते तो हमें इस gap को कम करना होगा ताकि हम एक number पे पहुँच सके यह gap को कम करने के लिए सबसे पहले हम इसे आधा करने की कोशिश करेंगे which means हम यह समझने की कोशिश करेंगे कि यह जो number है वो 0 से 0.5 के बीच में है यह 0.5 से 1 के बीच में है यह करने के लिए इसका अगर हमने average लिया तो हमें मिल जाएगा 0.5 0 का value है log 1 1 का value है log 10 यह product loss है हम combine करके लिख सकते है log of 1 into 10 half हमारे पास अलग से बाहर है exponent loss है है इस half को हम logarithm के अंदर लेके उसको raise कर सकते है विच मींज यह हो जाता है log of 10 raise to half या फिर log of root 10 विच मींज के half की value exactly है log of root 10 के पराबर and root 10 कहां से हमें मिली थी extreme values को multiply करके और उसका root लेके विच मींज के अगर हमें यह पता हो के 6.4 root 10 के कौन से side पर रहता है हम यह पता कर पाएंगे के log 0.5 के कौन से side पर रह सकता है हमें यह पता है के root 10 की value है 3.1, 3.2 के असपास which means 6.4 डेफिनिटली उससे बड़ा है तो हम तीनो side पर अगर log लेंगे तो log of root 10 जो है 0.5 वो log of 6.4 से कम ही होगा and log of 6.4 1 से तो कम है जो हमें पहले से पता है तो हमने एक approximation करके window को आधा कर दिया अब भी हम approximate नहीं कर सकते तो mathematicians ने यही process 10 बार repeat किया इन दोनों की extreme values को multiply करके root लेके उन्होंने उस value को 6.4 से compare किया उसके बाद में उन्होंने दुबारा approximation करके ऐसे 10 बार किया एक number के लिए जिससे वो roughly एक ऐसे value पे पहुझ गए जो 3-4 decimal places के अंदर जा रहे थे मतलब माननो हमाँ पस number हुआ 0.6723 तो 0.6723 और 0.6724 में ज्यादा फरक नहीं है तो तब उन्होंने approximation बंद कर दी और log of 6.4 की value या log of 64 की value उन्होंने लिखके उस table में डाल दे यही चीज़ उन्होंने हर number के लिए किया है विच मेंस करीबार उनके पास at least 10 से 20 साल लगे होंगे बस यह पूरा का पूरा log table बनाने के लिए जो हम आसानी से ऐसे खरीद लेते हैं और हम use करने के कोशिश करते हैं